Hello everybody, welcome to Mystic World 11.11. यह आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके person की current feelings और thoughts आपके लिए क्या है? So यह सारे star signs की reading होती है, यह एक short reading है और बिल्कुल timeless है. सबसे पहले हम overall energy देखेंगे. Overall feelings और thoughts आपके person की क्या है? Six cards हम लेंगे. So शुरू करते हैं. सबसे पहले हमारे पास है darkness, healing, give and take, toxic, betrayal and healthy boundary. So हो सकता है कि आपके person ने आपको धोका दिया है. जरूरी नहीं भी है. हो सकता है कि आपके person को किसी ने पहले past में धोका दिया था. बहुत toxic situation से वो गुजरे थे. और वो heal करना चाहते हैं. वो बहुत ज़्यदा darkness से निकल रहे हैं. मेभी जब से आप उनकी जिंदगी में आए हैं तब से. उन्होंने heal करना शुरू किया है अपने past से. वो आपके साथ एक balanced connection बनाना चाहते हैं. इकल, balance of give and take चाहते हैं इस connection में. वो सकता है कि आपके person को still थोड़ा सा fear है. कि उन्हें धोका ना मिले. हो सकता है कि अभी भी आपके person किसी toxic situation में stuck है. जो भी इस वक्स situation है आप से एक आ जा रहा है कि आप कोई healthy boundary set करें इस connection में. हमारे पास है the high priestess. So observe करें आप इस connection को. 8 of cups. आप में से कोई psychic हो सकता है. कोई बहुत sensitive भी. bottom of the deck पर है 7 of pentacles. उससे भी नीचे हमारे पास 6 of cups है. So I do feel कि ये इनसान आपको miss करते हैं. आपको याद करते हैं. They know कि आप उनसे बहुत ज़दा प्यार करते हैं. बट ये इनसान जिस darkness में है. Maybe जो कुछ उन्होंने experience किया अपने past में. Maybe उनकी upbringing किसी ऐसे environment में हुई जो बहुत toxic था. उनके parents लड़ते थे. I don't know. कुछ toxic उन्होंने देखा. उनकी upbringing जो हुई है. वो आपसे बहुत different थी. और इसलिए ये इनसान कभी कबार आपके साथ कुछ अजीब behave करते हैं. या आपके emotions के जवाब नहीं दे पाते हैं. या understand नहीं कर पाते हैं. आपकी feelings को और आपके emotions को. और आपको ये feel होता होगा कि ये एक insensitive इनसान है. आपको ये feel होता होगा कि ये बेहिस हैं. इनके अंदर feelings नहीं हैं. क्योंकि ये इनसान बहुत ज़दे detach हो जाते हैं sometimes. आपको maybe ghost करते हैं बिलावजा. कुछ ना कुछ toxic trait है आपके person की. इसलिए toxic का card आया. क्योंकि ना कुछ toxic trait है उनकी. जिद करते हैं. Closed off. एकदम से different हो जाता है उनका behavior. तो आप समझ नहीं पाते हैं. उसका reason यही है कि वो एक बहुत darkness से निकल कर light की तरफ आ रहे हैं. और ये process obviously उनको उनके लिए मुश्किल है. uncomfortable है. trigger भी होते हैं वो. बट ये इनसान ये जानते हैं कि आप एक बहुत अच्छे इनसान है. एक pure soul है. आपका दिल बहुत बड़ा है. बहुत ज़्यदा loving है. kind है. generous है. वो जानते हैं कि वो आपको इस kindness और इस प्यार के बदले में उतना प्यार नहीं दे पाते हैं. सो ये इनसान ये सोचते हैं आपके लिए कि आप बहुत ज़्यादा deserve करते हैं. आप बहुत ज़्यादा loveable हैं. आप बहुत ज़्यादा प्यार deserve करते हैं. बट वो sometimes आपको खुशी नहीं दे पाते हैं. उनको feel हो रहा है कि जैसे वो हमेशा आपको दुख देते हैं. वो कभी आपको खुशी नहीं देते हैं. तो ये इनसान I feel कि अभी भी आप लोगों के दरमयान बात नहीं हो रही है. आप भी वो आपको ghost कर रहे हैं. आपसे बात नहीं कर रहे हैं. आपसे distance maintain किया हुए है उन्होंने. वो अपने आपसे अपनी life से खुश नहीं है. ट्रिगर हुए हैं वो किसी बात की वज़ा से. और इसका आपसे कोई तालुक नहीं है. अगर आप इस वक्त परिशान हैं कि पता नहीं वो आपसे नाराज हैं. आपने कोई गलती कर दिये. ऐसा नहीं है. जो कुछ भी इस वक्त वो कर रहे हैं. उसका तालुक आपसे नहीं है. वो किसी बात की वज़ा से ट्रिगर हुए हैं. ये इनसान बहुत ददर ट्रिगर हुए हैं वे लग रहे हैं. इसलिए distance maintain कर रहे हैं. वो बताना नहीं चाहते हैं. जो उन्होंने feel किया है. उस बारे में वो uncomfortable हैं. जिस चीज़ पे वो trigger हुए हैं. इसलिए वो share नहीं करना चाहते हैं. इस connection पर वो invest करना चाहते हैं. इस connection में वो चलना चाहते हैं. serious भी हैं. बट patience चाहते हैं आपसे वो. understanding चाहते हैं आपसे वो. आपके लिए sometimes difficult भी होगा ये. उनके साथ patient रहना. उनके अजीब से behavior को लेकर. but still they want कि आप थोड़ा उनके साथ patient रहें. because वो और लोगों की तरह नहीं है. उनका past, उनकी life और लोगों से थोड़ी different रही है. so ये आपकी quick energy update थी. कुछ भी आपके लिए helpful रहा. मुझे जरूर बताईगा comment section में. अगर आप नए थे, like कीजेगा, share कीजेगा और subscribe करना मत भूलिएगा. I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye-bye.